हेलो फ्रेंड, अंडे का आमलेट बनाने के लिए हमने यहाँ एक मीडियम साइज़ के प्याज को काट के लिया है। हरी धनिया को भी हमने यहाँ बारीक काट के ले लिया है। हमने तीन अंडे लिए हैं और दो हरी मिर्च को भी काट के ले लिया है। तो चलिए अब हम आमलेट की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ एक बॉल ले लिया है और बॉल में सभी अंडों को एक एक करके तोड़ तोड़ के हम डाल देंगे। जो लोग बिगनर हैं, मैं उनको बता रही हूँ, आप मेरे तरीके से अंडे तोड़िएगा और बाकी तो सबको पता ही है। इसे तो इसका तोड़ने का प्रोसेस क्या है सबको पता ही है। तो देख लीजिए हमने यहाँ तीनों अंडों को तोड़ के ले लिया है। अब हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक लेना है। फिर हम इसमें कटी हुई प्याज डाल देंगे। कटी हुई यहाँ हमने हरी मिर्च को भी डाल दिया है और यहाँ बारीक कटी हुई हमने हरी धनिया को भी डाल दिया है। और अब इसमें हम एक चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। ये हमारा एकदम सीक्रेट है। इससे हमारा जो आमलेट है वो एकदम फुला फुला और एकदम बड़ा सा बनेगा। ऐसा लगेगा ये तीन अंडे नहीं, चार अंडे का आमलेट है। और आमलेट का मेन जो काम होता है वो इसे इसका फेंटना होता है। इससे आपको फेंटना बहुत अच्छे से होता है, तभी हमारी आमलेट परफेक्ट और एकदम अच्छा बनकर तैयार होगी। तो इसको आपको एकदम अच्छे से फेंटना होता है। तो दे, देख लीजिए हमने इसे फेंट लिया है अच्छे से। इसे हमने फेंट के रेडी कर लिया है। अब हम तवे को गैस चूल्हे पे चढ़ा देते हैं। तो तवे, तवा हमारी गर्म हो गई है। अब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे और तेल को भी गर्म होने देना है। जब हमारी तेल गर्म हो जाएगी फिर हम इसे पूरे तवा में इसे फैला लेना है तेल को। तो ये देखिए हमने तेल को पूरे तवे में फैला लिया है और ये जो अंडे या प्याज मिर्च वगैरह डाल के जो हमने लिए थे अंडे, उसको यहाँ पे डाल देना है आमलेट बनने के लिए और इसे पकने देना है। ए, एक मिनट में ये पक जाएगा। और फिर इसे कल कलछी की मदद से चारों तरफ से घुमा करके आपको एकदम बीच से एक बार में ही पलट लेना है। तो हमारे हमारे आमलेट है वो एक साइड से अच्छे से पक गई है। अब हमें इसे दूसरी साइड से भी पका लिया है। तो चलिए अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो देख लीजिए हमारे आमलेट एकदम बनकर रेडी हो गई है और ये मतलब बहुत अच्छी बनी है, आप खुद देख सकते हैं ये कितनी बड़ी लग रही है। तो आप हम मेरी सीक्रेट, मेरे तरीके से, मेरी सीक्रेट जो मैंने बताया उस तरीके से आप आमलेट बनाइए, आपकी भी आमलेट एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएगी। और ये सभी को पसंद आती है, जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनको पता होगा ये कितनी टेस्टी होती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब।